Hello everyone, welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे IBPS RRB Clerk के बारे में। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है कि सर प्रीवियस में बहुत ज़्यादा कट ऑफ आ गया था, इस बार भी क्या कट ऑफ आ जाएगा, जैसे कि 75 प्लस गया था, कहीं पर 78 प्लस चला गया था। तो ऐसे में क्या कट ऑफ यहाँ पर इस बार रह सकता है और क्या हमें सोच कर जाना है और क्या यहाँ पर स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, कौन कौन से टॉपिक पढ़ के जाना है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दस ऐसे टॉपिक का नाम बताने वाला हूँ जो पढ़ के आप जाओगे तो 75 प्लस आप आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों में गाइज। तो सबसे पहले यहाँ पर कट ऑफ की बात करते हैं। हम अभी यहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आएंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम कट ऑफ की बात करते हैं गाइज। देखो प्रीवियस में जो आपका एग्जाम हुआ था वहाँ पर एग्जाम लेवल अलग था, यहाँ पर जो एग्जाम होगा वो अलग रहेगा, ठीक है। तो आप कभी भी प्रीवियस ईयर की कट ऑफ के बेसिस पे ये नहीं बोल सकते कि जो आपका कट ऑफ है इस बार भी हाई रहेगा। सो गाइज, अगर हम बात करें अभी जो रिसेंट में एग्जाम हुआ उसकी बात करें तो आप पीओ का एग्जाम देख सकते हो, आरआरबी पीओ का एग्जाम हुआ है। वहाँ पर क्या हुआ है कि लेवल ऑफ एग्जाम जो था वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर हार्ड था, जिसके वजह से कट ऑफ क्या हुआ है, कम जाने वाला है। क्योंकि आप देख सकते हो चालीस से पैंतालीस के बीच में या पचास के बीच में मैक्सिमम लोगों का अटैम्प्ट आया है, यानी कि जो कट ऑफ इस बार फिफ्टी से भी कम जाएगा, ठीक है। और प्रीवियस में हम देखें तो फिफ्टी फाइव गया था, फिफ्टी फाइव प्लस भी गया था। तो इस तरीके से आपका कट ऑफ डिपेंड करता है आपके लेवल ऑफ एग्जाम पे। अगर लेवल ऑफ एग्जाम हार्ड आ रहा है तो कट ऑफ डेफिनेटली वहाँ पर कम जाएगा, ठीक है। तो पहले कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि आपकी कट ऑफ क्या होगी। अगर आपका लेवल ऑफ एग्जाम हार्ड आता है तो क्लर्क का भी कट ऑफ आपका यहाँ पर कम जा सकता है। तो आपको कट ऑफ का ज़्यादा यहाँ पर सोच कर नहीं जाना, आपको उन टॉपिक को पढ़ के जाना है जिससे मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं और अपना बेस्ट देना है। आपको ये नहीं सोचना कि मैं यहाँ पर सेवेंटी फाइव प्लस ही करके आऊँगा, आपको जितना आता है आप उतना करके आओ और आप ट्राई करो अपना बेस्ट देने का। कभी-कभी क्या होता है, हम ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के चक्कर में जो क्वेश्चन हमें आता है वो भी गलत कर देते हैं, ठीक है। आपको वो नहीं करना, आपको अपना बेस्ट देकर आना है। और सबसे बड़ी बात गाइज कि आप इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि अगर यहाँ पर लेवल ऑफ एग्जाम हार्ड आएगा तो सबके अटेम्प्ट कम आएंगे, ठीक है। सिर्फ आपके नहीं, सबके अटेम्प्ट कम आएंगे और कटअप भी आपका लो जाएगा। तो आपको लेवल ऑफ एग्जाम के अकॉर्डिंग चलना है। अगर पेपर हार्ड आ रहा है तो अगर आप सिक्सटी प्लस भी करके आते हो, सिक्सटी फाइव प्लस भी कर देते हो अच्छे एक्यूरेसी के साथ, तो वहाँ पर वो स्कोर अच्छा माना जाएगा, ठीक है। अगर पेपर हार्ड आ रहा है तो, तो आपको कट ऑफ को सोच के नहीं चलना, आपको अपना बेस्ट देना है। डेफिनेटली आपका यहाँ पर कट ऑफ भी क्लियर होगा। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो सबसे पहले हम यहाँ पर रीजनिंग से स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पर रीजनिंग की अगर बात करें तो जो आपका पजल एंड सिटिंग अरेंजमेंट है, इससे कितने क्वेश्चन आते हैं, तो इससे लगभग आप fifteen to twenty question expect कर सकते हो, ठीक है। इतना नंबर का क्वेश्चन आपका कंफर्म आएगा, ठीक है। अगर कितना भी हार्ड लेवल का एग्जाम रहा, फिफ्टीन क्वेश्चन अब मान के चलो कि यहाँ से कंफर्म आपके रहेंगे।
तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हम बात करें सीरीज़ के, सीरीज़ की अगर हम बात करें तो सीरीज़ से यहाँ पर लगभग पाँच से छः नंबर का क्वेश्चन रहता है, ठीक है। पाँच से छः नंबर का क्वेश्चन आपका यहाँ से रहता है। अगर हम पंद्रह भी मान के चलते हैं तो इक्कीस नंबर, बीस से इक्कीस नंबर आपका ये दो टॉपिक कवर कर देगा, ठीक है। आगे हम बात करें तो कोडिंग और आपका यहाँ पर ब्लड रिलेशन दोनों को मिला दे अगर तो लगभग यहाँ पर कितने क्वेश्चन हो जाएंगे, लगभग छः से आठ क्वेश्चन इन दो टॉपिक से रहेंगे, ठीक है। आठ क्वेश्चन अगर आप मान के चलते हो तो यहाँ पर लगभग ट्वेंटी एट नंबर आपके ये चार टॉपिक से कवर हो जाने वाले हैं। और फिर आपका सिलोजिज्म हो गया, सिलोजिज्म से भी यहाँ पर लगभग पाँच नंबर का क्वेश्चन कंफर्म आता है। और फिर आपका यहाँ पर आता है कौन सा टॉपिक, इनइक्वालिटी, ठीक है। वो भी मिला दो अगर तो यहाँ पर लगभग पाँच से दस क्वेश्चन इनइक्वालिटी और सिलोजिज्म दोनों मिलाकर अगर देखें तो पाँच से दस क्वेश्चन कंफर्म रहता है। तो अगर आप इतना कर लेते हो रीजनिंग में तो आप इजीली थर्टी फाइव प्लस गेन कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन आपकी एक्यूरेसी कितनी अच्छी है, आपका स्पीड कितना अच्छा है, उस पर काफ़ी हद तक आपका स्कोर डिपेंड करता है। तो आपको प्रैक्टिस ज़्यादा करना है, मॉक टेस्ट ज़्यादा देना है क्लर्क के लिए, ठीक है, ताकि आपकी जो स्पीड रहे, एक्यूरेसी रहे, वो अच्छा रहेगा इस। तो अगर आप थर्टी फाइव प्लस मान लो कि आप थर्टी से लेकर एटी के थर्टी एट के बीच में अगर यहाँ पर सही कर लेते हो तो एक अच्छा खासा यहाँ पर अटैम्प्ट हो जाता है, बट इतना करना आसान नहीं होता, ठीक है। तो वही मैं बोल रहा हूँ कि अगर आप सेवेंटी प्लस भी करके आते हो तो आप टेंशन मत लो, क्योंकि एग्ज़ाम का लेवल भी यहाँ पर मायने रखता है, उस पर भी आपका कट ऑफ डिपेंड करता है। अब आगे हम बात करें यहाँ पर मैथ का पेपर जो होता है आपका क्वांट का सेक्शन, उसमें हम बात कर ले तो अगर सिंप्लीफिकेशन का देखा जाए तो सिंप्लीफिकेशन से 15 नंबर का क्वेश्चन लगभग यहाँ पर रहता है। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ पर 15 क्वेश्चन लगभग रहेगा। उसके बाद हम बात करें अगर डीआई की, डीआई बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर डीआई की बात करें तो डीआई से लगभग यहाँ पर कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लगभग यहाँ पर 15 नंबर का क्वेश्चन आपका डीआई से भी रहता है, यानी कि ये दो टॉपिक आपका थर्टी मार्क्स कवर कर सकता है। सिंप्लीफिकेशन और डीआई दोनों मिलाकर यहाँ पर हम देखें तो थर्टी मार्क्स भी आपका यहाँ पर कवर हो जाएगा अगर अच्छा यहाँ पर एग्जाम में क्वेश्चन आया तो। बाकी हम बात कर ले क्वाड्रेटिक इक्वेशन से, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन से यहाँ पर कितने क्वेश्चन रहेंगे, लगभग यहाँ पर पाँच से छः नंबर का क्वेश्चन इससे भी रहेगा, ठीक है। पाँच से छः नंबर यानी कि थर्टी फाइव आप इजीली यहाँ पर लिया होगा, ठीक है। अगर हम बात कर ले बाकी जो आपका नंबर सीरीज है उससे कितने क्वेश्चन रहेंगे नंबर सिस्टम से, तो नंबर सिस्टम से जो यहाँ पर क्वेश्चन रहने वाला है लगभग यहाँ पर फाइव मार्क्स का रहने वाला है, ठीक है। और सिंप्लीफिकेशन वगैरह मिला जाए एक सौ दो नंबर का क्वेश्चन यहाँ से भी आ जाता है। तो अगर आप इतना पढ़ के जाते हो तो आप डेफिनेटली यहाँ पर अच्छे स्कोर लाओगे। आपको मैथ के लिए कौन कौन से टॉपिक याद रखने हैं, आपको डी आई पढ़ के जाना है, सिंप्लीफिकेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये ज़रूर करके जाना। ये दो टॉपिक आपको यहाँ पर मैक्सिमम नंबर गेन करा सकते हैं एग्जाम में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको पढ़ के जाना है। और बहुत सारे लोगों का नॉर्मलाइजेशन के बारे में क्वेश्चन था कि सर नॉर्मलाइजेशन में कितने मार्क्स इंक्रीज हो सकते हैं, तो बैंकिंग सेक्टर में कभी भी ज़्यादा नहीं होता, पाँच से छः मार्क्स आप मान के चलो कि यहाँ पर मुश्किल से इंक्रीज़ होगा, अगर होगा भी तो नॉर्मलाइजेशन में, ठीक है। तो ये ज़्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहता है क्योंकि बैंकिंग सेक्टर का जो एग्ज़ाम होता है उसका लेवल ज़्यादा अप एंड डाउन नहीं रहता, ओके। तो नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा आपको मिलता है बट ज़्यादा यहाँ पर नहीं मिलता है। इसी है आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो को जैसे शेयर करना अपने दोस्तों में, और चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना गाइस। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.